Hello friends, welcome to GK study. तो बात करेंगे most important Himachal Pradesh government job के बारे में। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए रहेगी और दूसरों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आपने पहले से ही इस वीडियो को देख लिया है या इसके नोटिफिकेशन के बारे में सुन लिया है तो आप वीडियो को चाहे तो स्किप कर सकते हो, ठीक है। तो हाल ही में ही जो है वो HP High Court के थ्रू जो आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स होते हैं उसमें JOA IT Clerk और, और बहुत सारी वैकेंसीज जो है वो भरी जाने वाली है, यानी कि भरना ए, कल से जो है वो शुरू हो जाएगा पूरा। मैं आपको जो है वो प्रोसीजर बताऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए जो है वो आप, आप अप्लाई कर सकते हो। उन्होंने जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन उसके लिए अप्लाई इनवाइट की है, ठीक है, जो कि आपका डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी होती है हिमाचल प्रदेश में, जितनी भी डिस्ट्रिक्ट में कोर्ट हैं उनके लिए वैकेंट पोस्ट जो भी उसमें है उनके लिए जो है वो एलिजिबल कैंडिडेट जो है उनको जो है एक तरह से बोल सकते हैं आपकी उनकी एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो इनवाइट किए हैं, तो आप इसके लिए भर सकते हो। उसके साथ साथ आपको ये भी पता होगा कि करंट अफेयर का आजकल जो एग्जाम चल रहे हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, जरूर चेकआउट कीजिएगा। करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। साथ साथ आप Telegram पर भी हमें जो है वो ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट पोस्टें जो है वो कौन कौन सी निकले हैं उनके बारे में सबसे पहले बात करेंगे। सबसे पहले आपके प्रोटोकॉल ऑफिसर चार पोस्टें हैं, Clerk की जो है वो 169 है, ठीक है, 169 Clerk की पोस्टें हैं, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की तीन है। अगर आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है क्लियर तो आप यहाँ पर भी रीड कर सकते हो। Process Server की जो है वो सतहत्तर है, ठीक है। उसके बाद पीएन, ठीक है, चौकीदार कम सफाई कर्मी की 94 है, माली की तीन पोस्टें हैं, स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री की नब्बे पोस्ट है और ड्राइवर की जो है वो चार पोस्ट है, ठीक है। यहां पर आप सारी देख सकते हो, जिसमें सबसे ज्यादा पोस्टें जो है वो Clerk की है, जिसकी तैयारी आप अच्छे से कर सकते हो। साथ साथ जो है वो Process Server की। अब इनकी क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है वो आपको पता लगेगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद, ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन भी आपका ऑफिशियल है, बट जो डिटेल्ड नोटिफिकेशन आएगा वो आएगा आपका कल तक, चौदह तारीख तक, ठीक है, क्योंकि चौदह से ही आप इसके लिए जो है वो अप्लाई कर पाओगे। चौदह नौ दो हजार बाईस से चौदह दस दो हजार बाईस तक आप अप्लाई कर पाओगे। इसमें जो Clerk की पोस्ट है उसके पूरे पूरे चांसेस है कि वो रेगुलर बेसिस पर होगी, और भी पोस्ट रेगुलर बेसिस पर हो सकती है, कुछ कॉन्ट्रैक्ट पर होगी और कुछ आपकी डेली वेजेस पर होगी, ठीक है जी। और हो सकता है कि कुछ पोस्टें आपकी और भी अदर कैटेगरी की हो, तो ये चीज याद रखिएगा। ये आपको डिटेल्ड क्या क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, जैसे फॉर एग्जांपल Clerk की आपकी ग्रेजुएशन रह सकती है, जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट IT की आपकी ट्वेल्थ रह सकती है, प्रोटोकॉल ऑफिसर की क्या रहेगी, Process Server की क्या रहेगी, ये सारी डिटेल आपको मैं अच्छे से बताऊंगा जब नोटिफिकेशन आपका जो है वो आउट हो जाएगा। किस तरीके से तैयारी करनी है, कि कौन कौन से कोर्सेज आप जो है वो अवेल कर सकते हो, वो सारी चीजें आपको मैं बताऊंगा। बट आपको GK STUDY के साथ जुड़कर रहना है, ठीक है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ठीक है, और Telegram पर भी जुड़ लीजिएगा। कई बार क्या होता है नोटिफिकेशन नहीं आता तो Telegram पर हम वीडियो शेयर कर देते हैं तो आपको पता लग जाता है। जितनी जल्दी आप देखोगे वीडियो को उतनी जल्दी आपको समझ आएगा, उतनी जल्दी अप्लाई करोगे, उतनी जल्दी अपनी तैयारी करना जो है वो शुरू करोगे, क्योंकि आपको पता ही है कि कंपटीशन जो है वो कितना हार्ड हो चुका है। तो ये सारी पोस्टें, आठ पोस्टें टोटल आने वाली है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, जिसमें आपको जो है वो बहुत बेनिफिट मिलेगा। तो तैयारी आप उसकी शुरू कर दीजिएगा। बाकी जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आपको जो है वो बता दिया जाएगा विद डिटेल के साथ, एक एक सिलेबस के साथ। तो ये छोटा सा नोटिफिकेशन था, एक शॉर्ट नोट आप इसको बोल सकते हो, शॉर्ट नोटिस, जिसको मुझे आपके साथ शेयर करना था। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।